वंदे पुरुषोत्तमम। श्री श्री THAKUR ji के एक भक्त हुए अरुण झा, वो अपने बारे में लिखते हैं कि करुणा में की अपार करुणा कैसे मेरे ऊपर हुई। 2012 साल तक मेरे बचे रहने की बात ही नहीं थी। कारण शराब, मांस, विभिन्न तरह का ड्रग्स मेरी जीवनी शक्ति को आच्छन्न कर दिया था। मस्तिष्क ठीक तरीके से काम करना बंद कर दिया था। पूरा शरीर कांपता। उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ अंठानवे साल के बीच लगभग छह वर्ष मैं नरक की गली का भ्रमण कर चुका हूँ। ऐसा कि स्नातक स्तर के ऑनर्स परीक्षा समेत सारी परीक्षा ड्रग्स का सेवन करते हुए ही दिया हूँ। डिग्री प्राप्त किया हूँ ठीक ही, लेकिन उच्च शिक्षा अर्जन करने में ड्रग्स मेरे लिए बाधक बनकर खड़ा हो गया। वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में नशाग्रस्त अवस्था में श्रद्धेय हरिशंकर सिंह दा एसपीआर के माध्यम से मैंने अमूल्य धन सतनाम पाया, किंतु दीक्षा के बाद का कोई काम ही नहीं करता था। वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे के अंत में नशाग्रस्त अवस्था में मैं इस्लामपुर सत्संग मंदिर पहुंचा। उद्देश्य था मिठाई, मीठा प्रसाद खाकर ड्रग्स के नशा को बढ़ाना। उस समय भी नहीं समझा कि श्री श्री ठाकुर आसमान से असीम दया वर्षण करते जा रहे हैं। मंदिर जाने के तीन दिनों में ही माथे का सारा उल्टा पुल्टा हो गया। मिठाई मीठा खाकर ड्रग्स की नशा बढ़ाने जाकर स्वस्थैनी व्रत ग्रहण करने का नशा पकड़ लिया। परम दयाल की करुणा से अंत में मैं स्वस्थैनी व्रत ग्रहण किया। उसी समय गुरु भाइयों के निकट परम पूज्यपाद आचार्य देव श्री श्री दादा एवं पूजनीय बाबाईदा की कहानी सुनता। इसी तरह से कितने वर्ष बीत गए। वर्ष 2000 में देवघर जाकर श्री श्री दादा का दर्शन पाया। पूजनीय बाबाईदा का दर्शन मैं उस बार नहीं कर पाया। इसके बाद वर्ष 2001 के 11 जुलाई को आचार्य देव असम से देवघर जाने के क्रम में इस्लामपुर मंदिर पहुंचे। धीरे धीरे इष्ट कर्म की गति बढ़ाने की प्रार्थना लेकर समय मेरा बीतने लगा। वर्ष 2003 का जनवरी महीना पूज्यपाद श्री श्री दादा एवं पूजनीय बबाईदा सहित इष्ट परिवार अठारह खाई श्री मंदिर पधारे हैं। यह खबर पाकर श्रद्धेय सिंहदा, श्रद्धेय नुरुल इस्लाम दा एसपीआर, इष्ट प्राण अतुल दास, सौमेन दत्त एवं मैं एक गाड़ी भाड़ा करके आचार्य दर्शन के लिए निकल पड़े।
रामगंज पेट्रोल पंप में गाड़ी ईंधन लेने के लिए रुकी। हम सभी युवकगण ऋत्विक दादा लोगों से कह बैठे, आज आप लोग श्री मंदिर का आशीर्वाद नहीं लिए तो हम लोग अब मंदिर नहीं आएँगे। वास्तव में साधन भजन था। नहीं, सोचता था चाहने से ही उनका आशीर्वाद मिल सकता है। संध्या प्रार्थना के बाद उस दिन श्री सितारा अठारह खाई मंदिर में अपने घर के बरामदे पर बैठे हुए थे। प्रणाम शेषकर सिंह दा एवं नरूल दा को इशारों में ही श्री मंदिर के विषय में कहा। उन लोगों ने वहाँ उपस्थित श्रद्धेय ब्रह्मा पद दास दा एसपीआर को इस विषय में कहा। ब्रह्मादा श्री सिदादा को वही बात निवेदन किए, किंतु आचार्य देव कुछ जवाब दिए बिना ही कुछ क्षण बाद ही उठकर घर के अंदर चले गए। हम लोग यह मान बैठे थे कि उन्होंने कुछ नहीं कहा, इसका मतलब श्री मंदिर निर्माण का समय अभी नहीं हुआ है। हठात नुरुल्ला दौड़कर आकर बताए कि पूजनीय बबाईदा सबों को बुला रहे हैं। उसी दिन पहली बार उनका दर्शन हुआ। घर के अंदर चौकी के ऊपर बाबाईदा बैठे थे। दर्शन प्रणाम करते ही उन्होंने कहा, बाबा बोले हैं, वे लोग इस्लामपुर में श्री मंदिर बनाना चाहते हैं, थोड़ा देखो तो। सिंहदा एवं नरूलदा उनके साथ बातचीत कर रहे थे। हम लोग उन्मुख होकर बैठे थे। हठात क्या भाव हुआ नहीं जानता। कह बैठा, जी हाँ, आपके कहने पर होगा। उन्होंने हँसते हुए कहा, स्थानीय गुरु भाइयों का मत ले लें, सुबह बातें होंगी। दूसरे दिन सुबह विनती प्रार्थना के बाद बाबाईदा गुरु भाई लोगों के साथ बातचीत कर रहे थे। सुयोग पाकर उनको अवगत कराया गया, जी हाँ, स्थानीय गुरु भाइयों का विचार है। अचानक उन्होंने प्रश्न किया, नरूलदा आपकी तो बदली वाली नौकरी है। सिंहदा से भी वही प्रश्न पूछे। उसके जवाब में दोनों ने जी हाँ कहा। इसके बाद मुझे लक्ष्य कर बोले, आपकी बदली वाली नौकरी नहीं है तो? प्रश्न सुनकर मैं हतप्रभ हो गया। कारण, मेरी नौकरी नहीं थी। उस समय मैं एक स्थानीय साप्ताहिक पत्र का संपादन करता। सुनकर उन्होंने कहा, लिखते रहिए, अच्छे जगह ब्रेक थ्रू पा जाएँगे। उसी दिन उन्होंने इस्लामपुर श्री मंदिर के शिलान्यास का दिन निर्धारित कर दिए। यथा समय आचार्य देव श्री सिदादा सपरिवार आकर शिलान्यास किए। बाबाईदा के आशीर्वाद के कुछ दिनों के भीतर ही अंग्रेजी दैनिक स्टेट्समैन संवाद पत्र में मेरा खबर छपना शुरू हुआ, जो अपने स्वप्न में भी नहीं सोचा था। कारण, किसी प्रभावशाली व्यक्ति के सिफारिश के बिना ही ऐसा अच्छा सुयोग मिला। बाबाईदा के आशीर्वाद से ही वह संभव हुआ है। श्री मंदिर का काम चलने के समय जितनी बार देवघर गया हूँ, प्रणाम करते ही जानना चाहते, लिखने का कार्य हो रहा है तो साल 2005 में मेरे पितृदेव पुलिस की नौकरी से अवकाश प्राप्त के बाद बबाईदा के निकट जब प्रार्थना किए कि क्या करना है, उन्होंने कहा अच्छा व्यवसाय किया जा सकता है, तब लिखने का कार्य छोड़ना नहीं पड़ेगा। उनके आशीर्वाद से पिछले एक दशक में नामी गिरामी विभिन्न संवाद पत्र में काम किया हूँ। वर्तमान में मैं वर्तमान समाचार पत्र का संवाददाता हूँ। श्री श्री ठाकुर की दया से संवाददाता के रोजगार से ही जीवन यापन चल रहा है। इसी बीच 2011 के 16 जनवरी को आचार्य देव श्री श्री दादा इस्लामपुर श्री मंदिर का उद्बोधन किए। उनके साथ पूजनीय बाबाईदा, सिपाहीदा, बिंकीदा सहित इष्ट परिवार के अन्यान्य लोग भी थे। 30 जून 2011 को श्री श्री दादा परम पूजनीय बड़बौदी एवं पूजनीय बबाईदा शिलांग से लौटने के क्रम में कुछ देर के लिए इस्लामपुर मंदिर में रुके थे। उस दिन रात में वे लोग गंगा रामपुर मंदिर में रात्रि विश्राम किए। उन लोगों का अमी सानिध्य पाने के लिए हम लोग अनेकों गंगा रामपुर गए। संध्या के समय बाबाईदा आचार्य भवन के दो मंजिले हालघर में बैठे थे। दर्शन प्रणाम करके हम सभी गुरु भाई वहां बैठकर उनका इष्ट प्रसंग सुन रहे थे। अचानक वे मुझे इशारा कर बुलाए। निकट जाने पर ही प्रश्न किए, मंदिर में लोग कितने होते हैं? कहा, जी खूब ज़्यादा नहीं होता है। इस पर उन्होंने कहा, राष्ट्रीय सड़क पार करना पड़ता है जिससे लोग थोड़े कम होते हैं। और सुनिए, तीन सौ पैंसठ दिन ही सत्संग चलाने की कोशिश करनी पड़ेगी। नए नए गायक वादक तैयार करना पड़ेगा। चर्चा करेंगे, चर्चा के माध्यम से ही सभी उठ खड़ा होगा। और महीना के कम से कम दो बार आचार्य भवन के परिच्छिन्नता के ऊपर ध्यान देंगे। बाबाईदा के सत्संग करने के आशीर्वाद के बाद से इस्लामपुर के गुरु भाई कीर्तन के परमानंद में डूबे जा रहे हैं। प्रतिदिन सत्संग हो रहा है, नए गायक भी तैयार हो गए हैं। जिसे कहे बिना रहा नहीं जा सकता है वह है सत्संग शुरू होने के कुछ दिनों के भीतर ही दो दक्ष तबला वादक गुरु भाई हम लोगों को मिला है। उन लोगों में से एक के हाथ में दुर्घटना की वजह से प्लेट लगाया गया है, किंतु उनके आशीर्वाद से उन्हीं हाथों से वे तबला बजाते हैं। 2012 के 1 अप्रैल को अठारह खाई मंदिर में बबाईदा उस गुरु भाई को हाथ बदल पलट कर तबला डुगी बजाने का आशीर्वाद दिए। सत सत चारित्रिक दुर्बलता हमें हर वक्त आक्रमण कर रही है, फिर भी अयोग्यता लेकर जब उनके सामने खड़े होते हैं उस समय उनकी प्रेममय दृष्टि आंखों में आंसू ला देती है। समझता हूँ पूजनीय बबाईदा मेरी तरह एक नियंत्रणहीन को प्रेम स्पर्श से मनुष्य बनाने का निरंतर प्रयास करते जा रहे हैं।
परम दयाल श्री श्री ठाकुर एवं आचार्य देव श्री श्री दादा के रातुल चरणों में प्रार्थना करता हूँ कि आपके व्रत का पालन करूँ, मृत्यु को स्तब्ध करके मेरे जीवन में वास्तवायित हो। पूजनीय बबाईदा के इष्ट प्रतिष्ठा के विरामहीन यज्ञ में जिससे स्वयं की आहुति से जी सकूँ। अनुवादक राजीव रंजन, सातवती जून 2014, पेज संख्या उनतालीस, चालीस, इकतालीस से। जय गुरु।